ये हैं लेजर न्यूज सच्की किराण नमस्कार स्वागत है आपका लेजर न्यूज में मैं हूँ आपके साथ रूवी और आईए करते हैं खबरों की शुरुआत उन्होंने तो बकाइदा सेवी को चिठी लिख कर बदाया था कि अडानी ने आठ हजार करोड रुपिया हिंदुस्तान से बाहर साइफन आउट किया है ओवर इंवाइसिंग के जरिये अब वो पैसा वो किसी भी तरह से ला सकते हैं हवाला के थू ला सकते हैं किसी भी तरह से जरिये जरूरी नहीं है अगर वो बीजेपी को पैसा देना चाहें तो किसी किसी भी तरह से दे सकते हैं कि अभी तो फाइल हुई है नंबर हो गई है अब हीरिंग पर हो सकता अगले हफते लगेगी ने हमको तो पूरी उमीद है अगर कोर्ट ने इतना बढ़िया दिया एलेक्टरल बॉंड पर तो अब ये बात तो जागर कोट ने करवा दी कि घूस खोरी हुई है अब उस घूसकोरी की जवाब देही होगी कि नहीं होगी हम लोग तो सिर्फ़ जवाब देही मांग रहे हैं ना कि उसकी जवाब देही होनी चेह ये घूस-खोरी तो हिं लिए जो बात बाहर आई है हम लोगों ने एक टेबल लगाया है इसमें कि इतनी कंपनियों का केस बाहर आया है जो फार्मसूटिकल कंपनियां हैं जिन्हों ने इलेक्टोरल बॉंड के जरीये पैसे दिये बीस पच्चिस तो हैं जिनके ड्रग्स जो हैं सबस्टैंडर्ड पाए गए थे इसकी हम शेर कर देंगे आपके साथ कॉपी देखे टॉरेंट ग्रूप जाइडस केडिला हम बता देते हैं कुछ-कुछ नाम ग्लेनमार्क सिपला आई-पी-सी-ए लिबारेटरीज हेटरो ग् इंटास फार्मसूटिकल, नाटको फार्मा, माइक्रो लाब्स इसमें से देखे जाइडस केडिला वो कंपनी है जिनोंने एक बहुती खतरनाक जानलेवा दबाई बनाई और रेमडेस्वीर के नाम से जो की कोविड के समय सरकार ने खुब प्रमोट किया और डॉक्टर्स भर भर के लोगों को दिलवा रहे थे, बड़ी महंगी दबाई थी, पचास हजार करोड का एक डोज, पचास हजार रुपे का एक डोज मिलता था, अब वो दबाई बिलकुल पता था कि जानलेवा दबाई है, बहुती खतरनाक दबाई है, लेकिन खुब दिलवाई गई ग हुआ उसके बाद, उन्होंने खुब पैसा दे दिया, इलेक्टरल बॉंड के जरिये भाजपा को, तो इस तरह के बहुत सरे हैं. प्रेण के जरिए खिर गोफ रगे खिर डेखी तरह को, ने खिर गोजापनी खिर प्रेण के लिए इन भी गुटता है, अबसी है। आपका इसमें लागा है नमगर दिए ता जबाव देका खाजपा चलना ने में है तो जो चाहते हैं कि पूरे देश में इसके खबर जाए क्योंकि यह इतना बड़ा गोटाला है तो हम लोग तो जगा जगा जाकर इस तरह की प्रेस कांफरेंस कर रहे हैं पूरे देश में घूम घूम कर इसकी प्रेस कांफरेंस कर रहे हैं क्योंकि यह इनफरमेशन देश के कोने कोने में फैलनी चाहिए यह इतनी संगीन इनफरमेशन है जो कि इस इलेक्टर बांड के जर मीडिया आजकल कहा जाता है वो तो इसमें खामोश है लेकिन एक अल्टरनेट मीडिया है जिसमें बहुत अच्छे अच्छे जर्नलिस्स हैं जिन्हों ने चानबीन करके खोज करके यह सब निकाला है विस कंपनी ने लेक्टरल बॉंड दिया इसको यह कॉंट्रैक्ट मिला इ इस कंपनी ने इलेक्टर बॉंड दिया इसकी दवाह सब्स्टैंडर पाई गई थी इस कंपनी ने इलेक्टरल बॉंड दिया यह तो तीन साल भी नहीं हुए थे इसको इनकार्परेट हुए तो यह सब चीजें छानबीन करके बहुत सारे जर्नलिस्स ने मिलकर निकाली है और हम दोगों ने इस petition में उसका compilation डाला है तो ये information पूरे देश में फैलनी चाहिए लोगों को पता लगना चाहिए कि हुआ क्या है इस देश में मैं इसमें एक चीज आड़ कर देती हूँ उन कंपनियों ने केवल 40 प्रतिशत के करीब पैसे बीजेपी को दिये हैं बाकी जो पैसे उन कंपनियों ने दिये वो भाजपा के इलावा जो पार्टियां हैं उनको दिये इसलिए जो एक confusion भी हो रहा है और इसके बारे में प्रधानमंत्री ने बात रखी इसलिए भी इसके बारे में confusion है सीधी सी बात है ED, CBI और IT के उपर नियंतरन केवल Central Government और ruling party at the center का हो सकता है तो सवाल जो पैसे कंपनिया दे रही है जिनके उपर ये raid चल रहे है जो भाजपा को दे रही है ये सवाल सीधा उठता है कि क्यूं दे रही है ये कंपनिया भाजपा को पैसे बाकी parties को पैसे दे रही है उसमें quid pro को हो सकता है हो सकता है कोई contract लेना चाहते हो उसके अंदर जांच जरूर होनी चाहिए और याचिका में केवल यह नहीं है कि भारतिय जन्ता पार्टी को ही पैसे दिये गए उसी की मांग है जांच की जांच की मांग है ऐसी तमाम cases में जहां पर पैसे किसी भी political party को दिये गए हो चाहे वो TMC हो चाहे Congress हो चाहे DMK हो चाहे भारतिय जन्ता पार्टी हो जहां पर भी लग रहा है कि corruption है उसकी जांच मांगी गई है Electoral Bonds का data है Electoral Trust Cash किसी और तरीके से पैसे दिये गए हो उसकी तो सूचना कोई नहीं आई है यह केवल Electoral Bonds का data आया है और इसी में नजर आ रहा है कि कहीं पे 1% कहीं पे 10% जो लिया जा रहा है Electoral Bonds के जरिये से उसके बदले में contracts दिये जा रहे है Electoral Bonds Unconstitutional है या तो सीता रमन जी कह रही है कि अगर अब उनकी फिर से सरकार आई तो वो Constitution बदल देंगे वरना यह Unconstitutional Bonds है और इनका कोई मतलब नहीं है वापस लाने का इस तरीके से कहना तो यह कहने की बात हो गई कि सुप्रीम कोट गलत बोल रहे हैं हमारे देश के यह प्रसवारता हम लोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि Electoral Bond के मुद्दे पर जो फैसला आया सुप्रीम कोट का और उसके बाद जो खुलासा आया वो यह दिखा रहा है कि Electoral Bond के जरीए इस देश में सिर्फ देश का ही नहीं लेकिन जैसे परकला प्रभाकर निर्मला सीता रमन जी के जो पती हैं वो कहते हैं कि विश्व का सबसे बड़ा घोटाला उजागर हुआ तेकि Electoral Bond जब लाया गया 2017-18 में तो जेटली जी जो Finance Minister थे उन्होंने ये बोला था कि हम ये इसलिए लाएं हैं ये गुप्त तरीका है लोगों को दोनेशन देने का पॉलिटिकल पार्टियों को और ये गुप तरीका हमने इसलिए बनाया है क्योंकि अगर लोगों को पता लग जाए खास कर सरकार को अगर पता लग जाए कि कौन जना किस पार्टी को पैसे दे रहा है तो उगर विपक्ष को दिये जाएंगे तो सरकार उन कंपनियों को प्रताडित करेगी ये उसका रीजन जेटली जी ने दिया था अब ये तो इसका रीजन बिलकुल जूटा निकला क्योंकि जो सरकारी रूलिंग पार्टी थी उसको शुरू से पता था कि कौन इलेक्टोरल बॉंड के जरीए पैसा किस पार्टी को दे रहा है वो इसलिए पता था क्योंकि ये इलेक्टोरल बॉंड जो की एक हजार से लेकर एक करोड के डिनॉमिनेशन में इस्यू करे जाते थे और 95% से ज़्यादा सिर्फ एक करोड के डिनॉमिनेशन में खरीदे गाए यानि कि बड़े-बड़े कंपनियों ने खरीदे इलेक्टोरल बॉंड किसी को इशू करता था तो वो नंबर रेकॉर्ड किया जाता था और जब कोई पुलिटिकल पार्टी उसको एनकैश करती थी तब भी वो नंबर रेकॉर्ड किया जाता था इसके मतलब स्टेट बैंक आफ इंडिया को शुरू से ये पता था कि कौन सा bond किस party को दिया जा रहा है और क्योंकि state bank सरकारी bank है तो सरकार को पता था तो इसलिए ये तर्क तो बिल्कुल जूटा निकला मोदी जी ने दूसरा तर्क दिया कि हम काला धन खतम करना चाहते हैं political party हों की funding में काला धन खतम कैसे किया जाएगा जबकि political party को और candidates को पैसा cash में लेने में कोई रोक टोक नहीं है खुली छूट है कितना भी पैसा cash में ले लो और political parties तो कुछ जो cash में पैसा आता है उसमें उसको डिक्लियर भी करती हैं ये कह देती हैं ये नहीं बताती कि किस ने दिया क्योंकि कानून ये कहता है कि बीस हजार से कम बाद में उनने उसको change कर दिया कि दो हजार से कम आपको डिक्लियर नहीं करने की जरूबत है तो वो लोग कह देते हैं कि मैं हमको एक हजार करोड मिला और लोगों ने छुटे पैसे दे दिये किसी ने सौ रुपे किसी ने दो सौ रुपे किसी ने पांच सौ रुपे हमको एक हजार करोड हम चादर फैलाते हैं लोग उसमें पैसा डालकर चले जाते हमको नहीं पता तो यानि कैश में पैसे लेने में ना तो पहले कोई रोक टोक थी ना आज कोई रोक टोक है उसमें से कुछ पैसा ही लोग अपने अकाउंट में डिक्लियर करते हैं कि हमको इतना पैसा कैश में मिल गया हमको नहीं पता किसने दे दिया और जाहतर प चुनौती दी सुप्रीम कोट में, इलेक्टोरल बॉंड को, इलेक्शन कमिशन, रिजर्व, बैंक ओफ इंडिया, सब ने आपती जताई थी कि भई इससे बहुत गरबड होगा, लोगों को पता नहीं लगेगा, यह तो लोगों का हाक है जानने का, दूसरा उन्हों ने ये ब होता है, एक करोड का नोट है, अब आपने बैंक से तो ले लिया, लेकिन उसके बाद किसी और को दे दिया, और उसने आपको कैश दे दिया, और उसने जाके डोनेट कर दिया, यह भी किया जा सकता है, यह सब शंका जहर करी गएं थी, तो हम लोगोंने तीन आधार पर कुछना के अधिकार के खिलाफ है जो कि एक मौलिक अधिकार माना गया है ये जानने का कि कौन किस पार्टी को चंदा दे रहा है दूसरा कि इस से घूस खोरी बढ़ेगी क्योंकि इस के इस गुप्त दान के जरीए जादातर पैसा घूस में रूलिंग पार्टियों को दिया जाएगा अपने फेवर में कांट्रैक्ट लेने के लिए अपने फेवर में पॉलिसी बनवाने के लिए और अपने आपको एडी आई टी सी बी आई से बचाने के लिए सुप्रीम कोट ने 6 साल बाद इसका फैसला दिया और जब फैसला दिया तो बहुत अच्छा फैसला दिया उन्होंने इलेक्टोरल बॉंड की स्कीम को रद कर दिया यह तीनों आधार जिस पर हमने चैलेंज किया था यह तीनों आधार उन्होंने माने और उन्होंने रद कर द जिसमें ये कह दिया गया था कि कोई भी कमपनी कितना भी चंदा किसी भी पुलिटिकल पार्टी को दे सकती है, पहले कानून ये था कि कोई कमपनी अपने प्रॉफिट का साड़े साथ परसेंट से जादा पैसा नहीं दे सकती पुलिटिकल पार्टीयों को, वो कानून बदल दिए गया था उसी फाइनान्स एक से और बोल दिया गया था कितना भी पैसा दे सकते हैं, प्रॉफिट हो ना ओ, तब भी दे सकते हैं, उसको भी सुप्रीम कोट ने रद कर दिया और बोल दिया कि नहीं, ये गलत है और कोई भी कमपनी साड़े साथ परसेंट से जादा नह इसने बॉंड खरीदे और किस पुलिटिकल पार्टी को दिये स्टेट बैंक ने पहले तो बहुत आना कानी करी बोला कि नहीं हमको ये डेटा देने में अभी चार महीने और लगेगे चुनाओ गुजर जाने दीजे उसके बाद हम बताएंगे सुप्रीम कोट ने बोला नहीं तुमको देना पड़ेगा जल्दी देना पड़ेगा उन्होंने दे दिया पहले तो कह रहे थे कि हम ये मैच नहीं कर सकते हमारे पाद दो जगे इन्फरमेशन है एक तो जिन्होंने खरीदा और एक जिन्होंने एनकैश किया हम इनको मैच नहीं कर सकते हम इनको मैच नहीं क कब दिया और जब ये खुलासा हुआ तो वही बात सामने आई जो हम लोग कह रहे थे जो हम लोग को शंका थी कि ये जादे तर पैसा घूस के तौर पर दिया गया और घूस तरह तरह से अपने उपर से हटाने के लिए यानि कि EDIT की रेड होती है उसके बाद वो कंपनी जिसके उपर रेड होती है वो electoral bond सेकडो करोड के electoral bond करीद कर ruling party यानि भाजपा को दे देती है और उसके बाद EDIT का हाथ उनके उपर से हटा लिया जाता है और घूस बहुत सारी दवाई बनाने वाली कंपनियों ने दिया इसलिए क्योंकि उनकी दवाई पाई गई थी कि जान लेवा है, खतरनाक है, सब स्टेंडर्ड है और ड्रग कंट्रोलर उस पर एक्शन लेने वाला था तब घूस दी गई भाजपा को कि भई ये जान लेवा दवाईयां चलने दी जाएं और इसके चलते हुए ऐसी ऐसी जान लेवा खतरनाक दवाईयां चलने दी गई जिससे लाकों लोगों की मौत हो गई यानि की इन्होंने घूस लेने के लिए लोगों की जिन्दगी तबाह कर दी लोगों को मरवा दिया मरने दिया और इस वज़े से परकला प्रभाकर कहते हैं कि ये हिंदुस्तान का ही नहीं दुनिया का सबसे बड़ा घुटाला है क्योंकि इलेक्टरल बांड तो साड़े स तोला हजार करोड के लिए गए और दिये गए लेकिन इन बॉंड के जरीए जो घूस दी गई उससे लाखों करोड के कांट्रेक्ट दिये गए लाखों करोड रुपिया जो एडी आईटी रिकवर कर सकती थी उन कंपनियों से वो रिकवर नहीं किया गया और लाखों लोग ये तो बहुत संगीन अपराद है इसकी जवाब दे ही होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए इसका पता लगना चाहिए कि उस कंपनी में कौन लोग थे जिन्होंने इस घूस देने में पार्टिसिपेट किया उस पार्टी में कौन लोग थे जिसने घूस लेने में पार्टिसिपेट किया और उस सरकार में कौन लोग थे जिन्होंने वो कॉन्ट्रैक्ट दिये, पॉलिसी बनाई या अपना हाथ खीच लिया और इसी बी आई ड्रग कंट्रोलर में कौन लोग थे जो इस कौनस्पिरेसी में शरीक हो गए और उनकी जवाब देही क्योंकि ये तो बहुत संगीन अपराद है इसके लिए तो उनको जेल जाना पड़ेगा पर जेल कौन जाएगा वो तो जांच के बाद पता लगेगा उस क कह रहे हैं कि इसकी एक स्वतंत्र जाच होनी चाहिए जो EDIT CBI नहीं कर सकता इसकी जाच तो एक SIT ही कर सकती है एक स्वतंत्र संस्था ही कर सकती है जो सुप्रीम कोट बना सकता है कई cases में बनाया भी है और इसी लिए हम लोगों ने ये petition file करी है Common Cause और Center for Public Interest Litigation ने मिलकर कि वैं इस घोटाले की एक independent SIT के थूच जाच हो जिसमें पता लगाया जाए कि कौन लोग involved थे उनकी जवाब दे ही उनका prosecution हो और उस party जिसने ये घूस का पैसा लिया है उन पार्टियों ने ये घूस का पैसा सिर्फ भाजपाने नहीं लिया है जो राज्य में भी कुछ सरका थी उन्होंने भी लिया जिन जिन पार्टियों ने घूस का पैसा लिया है ये पैसा उन पार्टियों से उगलवाया जाए यानि अगर उन्होंने आठ हजार करोड घूस के तौर पर लिये है तो आठ हजार करोड वो पार्टियां वापस करें क्योंकि ये तो proceeds of crime है proceeds of crime है नहीं बोला है कि भई ये पैसा वापिस किया जाए वो इसलिए नहीं बोला है क्योंकि corporate donations illegal नहीं थे लेकिन गुप्त corporate donations illegal थे तो उन्हेंने बोला था कि अच्छा हम गुप्त का परदा हटा देते हैं जिससे लोगों को पता लग जाए लेकिन घूस के तोर पर पैसे लेना तो बिलकुल illegal है और अगर घूस के तोर पर लिए गए हैं तो वो पैसा तो उन पार्टियों से उगलवाना पड़ेगा और इस वज़े से हम लोग कोड गए हैं हमें उमीद है कि इसकी हेरिंग जल्दी होगी अब आपको अंजली कुछ और इसके पहलों बताएंगे इतरा जो यह कहा गया कि इलेक्टोरल बॉंड्स की स्कीम इसलिए लाई जा रही है कि पारदर्शिता बढ़ जाए पुलिटिकल पार्टी फंडिंग में ये तो सुप्रीम कोड ने ही उजागर कर दिया हम जो शुरू से कह रहे थे कि ये स्कीम हमारे देश में लोगों का जो जानने का अधिकार है सूचना का अधिकार है उसे पूरी तरह से बेकार बना रही है और सुप्रीम कोड ने इसको अनकॉंस्टिटूशनल गैर समविधानिक इसी बिना पर करा है घोशित कि ये अनुछेद 19.1.A जो कि हमें समविधान में आजादी देता है बोलने की और अभिव्यक्ति की उसका ये उलंगन करती है स्कीम तो पहली चीज ये दूसरी चीज बार बार ये कहा गया कि ये इसलिए लाया जा रहा है जिससे की अनॉनिमिटी मिल जाए डोनर्स को और डोनर्स गुप्त तरीके से पैसे दे पाएं जो कैश इसलिए देते थे कि हम सामने आकर पैसा नहीं दे सकते हैं ऑपोजिशन कौन किस पार्टी को दे रहा है ये पता नहीं चलेगा बॉन्ट ट्रैक हो रहे थे ये अब जब डेटा बाहर आया है सामने आ चुका है चाहे उस समय के सबसे वरिष्ट जो ब्योरोक्राट थे जिनोंने स्टियर किया पूरे इलेक्टोरल बॉन्ट स्कीम को वो आज तक यह ही कह रहे हैं कि SBI illegal काम कर रहा था ट्राकिंग तो होनी नहीं थी बॉन्ट की लेकिन आज स्पष्ट है कि जाने किसके इशारे पर लेकिंग इलेक्टोरल बॉन्ट की ट्रैकिंग हो रही थी समझ में आ रहा था सरकार को और देर्फोर रूलिंग पार्टी को कि कौन कितने प प्रदान मंत्री ने एक मीटिंग में बताया जो उनके साथ हुई इंटर्विव के देखे हम तो ये कैश खतम करने के लिए अनॉनिमिटी के लिए लाये थे और ट्रांसपेरेंसी के लिए लाये थे सकसे स्टोरी बताया इलेक्टोरल बॉन्ट को ये दोनों ही चीजें लग अतार दो हजार चौदा से पहले से सुन रहे हैं कि भरष्टाचार मुक्त भारत बनाया जाएगा हमें बार बार ये कहा जाता है कि देश में भरष्टाचार बहुत कम हो गया पर जैसे कि प्रशांत ने बताया ये जो डेटा निकल के आया है ये तो साफ तरे से दिखा रहा है ये किस तरीके से देश में सबसे बड़ा भरष्टाचार का घोटाला दिख रहा है और ये जो पूरा एक फसाड बनाया गया कि भरष्टाचार मुक्त हो गया है भारत अब तो भरष्टाचार रहा ही नहीं भारत में आज अगर हम इस डेटा को देखते हैं साफ नजर आत है कि कितने तरीके से हमारे देश में भरष्टाचार हुआ कितने लेवल्स पर इस इलेक्टोरल बॉंड्स के फाइल हुई है ये जो कोट में अभी पेटिशन इस पेटिशन में हम लोगों ने चार पांच तरीके के जो भरष्टाचार हैं उनको उजागर किया है पहला है ज देटा में ट्रेंड्स मेगा इलेक्ट्रिकल एंजिनियरिंग एंड इंफ्रस्ट्रक्चल प्राइवेट लिमिटिड जो है इन्होंने 140 करोड रुपे के इलेक्टोरल बॉन्ड भारतिय जन्ता पार्टी को दिये और 14,000 करोड रुपे का कॉंट्रैक्ट इन्हें तुरंत मिल महाराश्ट्रा में तो यहां पर भाजपा की सरकार थी उस समय पर तो यह जो प्रॉक्सिमिटी है यह दिखा रही है कि इलेक्टोरल बॉन्ड मिलता है और तुरंत एक कॉंट्रैक्ट उस कंपनी को बड़ा मिल जाता है एक सो चालिस करोड ही धर है जो इलेक्टोरल बॉन्ड में है लेकिन जो कॉंट्रैक्ट है वो चौदा हजार करोड रुपे का कॉंट्रैक्ट है तो आप यह देखिए कि एक तरह से नजर आ रहा है कि यह तो केवल दस प्रतिश्यत जो हमें हमारे सामने डेटा आया है वो है इससे कितने गुना तो लाखों करोडों के कॉंट्रैक्ट ऐसे दिये गए होंगे जो नजर आ रहे हैं इस डेटा में जो की इलेक्टोरल बॉन्ड के देने से दिये गए हैं दूसरी चीज पॉलिसीज को कैसे इंपक्ट किया गया है हाल ही में भाजपा सरकार जो है वो तूजी का जो फैसला आया था जिसमें प्रशान थी लॉयर थे वो किस तरीके से उसने देश को हिला दिया था उसमें यही था कि जो स्पेक्ट्रम दिया जा रहा था उसको एलोकेट हो रहा था उसकी निलामी नहीं की जा रही थी अब कोट ने यही का था कि हमारे देश में spectrum की निलामी होगी ऐसे ही कोई allocation नहीं कर सकते भारती टेलीकॉम से पैसा लिया गया है डेड़ सो करोड रूपे electoral bonds के जरिये से और सरकार ने जो allocation की बात है वो कर दी है और सरकार अब court भी पहुँच गई है कहने के लिए कि हम इसको competitive तरीके से नहीं देंगे निलामी नहीं करेंगे हम इसकी हम तो allocation करतेंगे तो policy कैसे बदली जा रही है electoral bonds के जरिये से और कितने लाखो करोड रूपे का नुकसान जो public ex checker को है बात हुई थी टूजी की ये तो actually अब मच बहुत ही जादा sophisticated spectrum की अब हम बात कर रहे हैं तो कितने लाखो करोड रूपे का loss हो सकता है फिर बात जो दूसरी है वो है ED, CBI और IT के इस्तिमाल की ED, CBI, IT के raid पढ़ते हैं और वही company उसी दोरान में कहीं न कहीं दिख रही है data में के जाके भारतिय जन्टा पार्टी को पैसे देती है क्यूं दे रही है वो companies पैसे, companies पैसे दो ही कारण से दे सकती है एक तो ये कि वो कह रही है कि आप हमारे खिलाफ जो भी cases चल रहे हैं उन्हें ठंडे बकसे में डलवा दीजिए बंद करा दीजिए, washing machine चलवा दीजिए जिसको हम सुनते हैं दूसरी चीज जो हो सकता है कि EDIT और CBI को इन company के पीछा लगाया गया हो extortion वसूली के लिए ये भी एक possibility है जो की investigation के बाद ही पता चलेगी और ऐसे में हम ये भी देख रहे हैं कि किस तरीके से इसका हमारे लोकतंतर पे असर पड़ रहा है हमने देखा है कि कैसे दो sitting चीफ मिनिस्टर हमारे आद जेल में हैं उन में से जो दिली के चीफ मिनिस्टर है वो एक्साइस का जो policy है alcohol exercise policy उसके चक्कर में वो जेल में डाले गए हैं उसमें जो main approver है सरत्चंद्र रेडी उनकी जो company है उन्होंने बीजेपी को 55 करोड रुपे से जादा के electoral bond दिये हैं तो सरत्चंद्र रेडी जो हैं वो main accused है उन्हें arrest किया जाता है नवंबर 22, 2022 में और 5 दिन के अंदर उनकी company औरोबिंदो फार्मा बीजेपी को 5 करोड रुपे के bond देती है उन्हें bail दे दी जाती है माई 2023 में medical grounds पर bail मिलती है कि उनकी कमर में दर्द है इसलिए उन्हें bail मिल जाती है ED जो है वो bail को oppose नहीं करता और आप ये देखिए कि हर case में human rights के जो defenders हैं उनके सब के cases में bail oppose होती है इनकी case में bail oppose नहीं होती इने bail मिलती है ये approver turn करते हैं और इनकी company पचास करोड के और electoral bonds भारतिय जन्ता पार्टी को देती है तो इनकी जो statement है as an approver उसकी क्या veracity रह जाती है इस तरीके की भी सारी चीजें निकल कर आ रही है electoral bonds से जैसा प्रशान है और भी जो पार्टीज है उन्हें भी bonds मिले है आई एफबी एगरो इंडस्ट्रीज जो है इन्हों ने तिरिनमूल कॉंग्रेस को टीमसी को 40 करोड 40 करोड रुपे की electoral bond दिये और उन्होंने तो रेकॉर्ड कर लिया अपनी मीटिंग में वीडियो रेकॉर्डिंग भी बाहर आ गई है वो कह रहे हैं कि हम excise के issues में फसे हुए है and this is being paid as per our instruction from the government तो किस तरह से इन electoral bonds का इस्तेमाल extortion के लिए possibly हो रहा है ये समझ में भी आ रहा है और finally जो बार बार बात कही जाती है कि काला धन रोकने के लिए ये लाए गए ये तो सरा सर इसके अंदर जो डेटा आया है नजर आ रहा है कि ये हो ही नहीं सकता था ये बात RBI ने भी लिखी थी जो finance ministry को जब electoral bonds लाए जा रहे थे उरजित पतेल उस समय पर governor थे RBI के उन्होंने भी कहा कि electoral bond मत लाईए इससे काला धन बढ़ जाएगा फिर भी electoral bond लाए गए और आज जो डेटा सामने आ रहा है इसमें 33 ऐसी कमपनिया हैं जिनका aggregate net loss साथ साल के losses जो उनके हैं एक लाख करोड रुपे के losses है और वो कमपनियां electoral bond दे रही है तो आज सवाल ये है कि क्या money laundering चल रही थी क्या वो front के तरीके से काम कर रही थी ये company या उन्हीं में कुछ ऐसा गोटाला चल रहा था जो की काले धन सफेद करने का ये पूरा एक system बन गया शेल कमपनिया है ऐसी कमपनिया है जो तीन साल पहले भी नहीं सेट हुई दो महीने पहले हुई उन्होंने करोडों रुपे दे दिये electoral bond से जबकि companies act में लिखाया कि कोई company जो तीन साल से कम के पहले सेट अप हुई है वो पैसा नहीं दे सकती political parties को ये सारी चीजे निकल कर आ हो वो इसलिए जरूरी है क्योंकि यहां पर investigators का ही रोल जो है वो फसा हुआ है EDCBI जो हमारे देश की सबसे बड़ी investigating bodies है वही नजर आ रहा है कि कहीं इस घोटाले में उनका भी नाम आ रहा है तो वो नहीं कर सकती इसमें investigate इसी लिए इस याचिका को दायर किया गया है कि इस इसमें court monitored SIT होनी चाहिए शुक्रिया यह देखिए पहली बात तो अंबानी का तो नाम आ गया है क्योंकि एक कंपनी है quick supply chain जिसने 140 करोड के ज्यादा 500 करोड के पांच सो करोड के बॉंड दिये हैं वो तो Reliance की कंपनी है अडानी का नाम अभी तक उजागर नहीं हुआ है लेकिन यह जो कंपनिया है जो शेल कंपनिया है जिन्होंने लॉसेज में थी उनको अल्टिमेटली अडानी फंड कर रहा था कैश में नहीं कर रहा था यह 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 द्नव पांच से रहा है आछी कंपनिया यह अभी तक बार नहीं आया है लेकिन देखिये कोई जरूरी नहीं है कि अटनी ऐल्यक्तोर बॉंड के सरये पैसे जैसा थैड़ा नहीं को तो किसी भी तरह से पैसे दे सकता है लाक करोड के पैसे पैसे नहीं रुंद आर्ट जो यह यह जो फॉरन उसका इंवस्टिगेशन करते हैं ना नहीं दूसरी एक यह जो डियार करते हैं यह हैं लेजर न्यूज सच की किरान